Good morning दोस्तों, welcome back to Indian Mom Studio. तो आज के ब्लॉग की शुरुआत टेक्निकली तो मैंने सुबह सुबह कर ली थी, क्योंकि मुझे बनाना था लंच में लहसुनी पालक। तो लहसुनी पालक की जो भी तैयारियां थी वो मैंने कर ली थी। तो मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने क्या क्या किया। सबसे पहले तो मैंने पालक को अच्छे से वॉश कर लिया और वॉश करने के बाद मैंने कढ़ाई में डाला पानी और पानी में डालकर मैंने पालक को हल्का सा बॉईल कर लिया। बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं किया, हल्का बॉईल कर लिया। बॉईल होने के बाद उसे फिर ठंडे पानी में डाल दिया, जिससे कि उसकी कुकिंग प्रोसेस वहीं पर स्टॉप हो जाए, लेकिन उसका कलर चेंज ना हो। तो यहाँ तो मैंने पालक को इस तरीके से तैयार कर लिया। आधे पालक को मैंने मिक्सी में पीस के उसका पेस्ट बना लिया और आधे पालक जो बचा था बॉईल करा हुआ उसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया। और उसके अलावा जो मैंने तैयारी करी है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। और लहसुनी पालक खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। अगर आपको पालक पसंद नहीं है, मतलब आप ऐसे पर्सन है जिसको पालक ज़्यादा पसंद नहीं है, तब भी आपको ये जो लहसुनी पालक की जो रेसिपी है आपको पसंद आएगी। इनफैक्ट खाने में बहुत यम्मी लगने वाला है। जैसे कि इसका नाम है लहसुनी पालक, तो हम इसमें लहसुन का काफ़ी सारा यूज़ करने वाले हैं। दो तरीके से मैं इसमें लहसुन डालूंगी, एक तो है ग्रेट करके और दूसरा जब हम तड़का लगाएंगे इसका। बहुत ही अच्छी सी अरोमा आएगी लहसुन की इसमें, और खुशबू के साथ साथ देखने में भी प्यारा लगेगा और खाने में भी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर दो तरीके का पालक जो मैंने तैयार किया है, ये है चॉप करा हुआ और दूसरा है ये पिसा हुआ पालक। इसके अलावा जो मैंने प्रिपरेशन करी है वो भी आपको दिखा देती हूँ। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आप लहसुनी पालक बना रहे हैं तो उसे देसी घी में ही बनाइएगा, क्योंकि इसका असली फ्लेवर ना देसी घी में ही आता है। तो रिफाइंड या फिर कोई ऑयल मत यूज़ करना।
गैस पर मैंने रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने देसी घी डाल दिया है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि देसी घी में ही इसका स्वाद आएगा। देसी घी गर्म होने के बाद मैंने इसमें वन टीस्पून डाल दिया है जीरा। जीरे को अच्छे से भून लेना है और उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें गार्लिक। यहाँ पर गार्लिक को मैंने कद्दूकस कर लिया था, आप चाहो तो मिक्सी में पीस लीजिए। ये होंगी लगभग दस से बारह कलियाँ जिन्हें मैंने कद्दूकस किया है। इसके अलावा एक इंच अदरक के टुकड़े को भी मैंने कद्दूकस करके घी के साथ अच्छे से भून लिया है। मतलब भूनना इतना है कि कलर चेंज नहीं होना चाहिए, इसकी जो अरोमा है वो आपके घी में आ जाए। यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्च ले ली थी जिन्हें बारीक चॉप कर लिया था, वो भी मैंने घी के साथ, घी में बाकी सामान के साथ भून लिया है। उसके बाद एक प्याज थी जो बारीक चॉप करी हुई थी, उसको भी भून लेना है। प्याज को इतना मत भूनिएगा कि उसका कलर ही चेंज हो जाए, बस वो हल्का पिंक कलर में हो, हल्के से पिंक कलर में, तभी इसमें मैंने टमाटो प्यूरे डाल दिया है। बहुत ज़्यादा उसे लाल नहीं भूनना है प्याज को, जला जला सा टेस्ट हो जाएगा वरना। इसके साथ जो हमने टमाटो प्यूरे डाला है उसे भी अच्छे से भून लेना है, टमाटर कच्चे नहीं रहने चाहिए।
किसी भी अच्छी रेसिपी का जो राज होता है वो मसाले को भूनना और किस टेम्परेचर पे कितना भूनना है इस पर भी डिपेंड करता है। तो यहाँ पर हमारे टमाटर जो हैं वो अच्छे से भून चुके हैं। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। मसाले बहुत ही बेसिक हैं यहाँ पर, जैसे कि हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है, थ्री टी स्पून के करीब मैंने धनिया पाउडर लिया है, हाफ टी स्पून के करीब मैंने लिया है रेड चिली पाउडर। इसके अलावा मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून जीरा पाउडर। तो ये जो जीरा पाउडर है ना, इससे पालक में बहुत अच्छा सा फ्लेवर ऐड होगा। तो अगर आपके पास है भुना हुआ जीरे का पाउडर तो वो भी आप ऐड कर दीजिए, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाता है पालक में। तो यहाँ पर जो भी मसाले मैंने डाले थे उनको अच्छे से भून लिया पहले मैंने एक मिनट लगाकर। उसके बाद मैंने जो आधा आधा पालक अलग से काट के रखा था ना छोटा छोटा, वो मैंने इस मसाले के साथ मिक्स कर दिया है। अब इसको भी एक से डेढ़ मिनट लगाकर अच्छे से भून लिया। उसके बाद मैंने इसमें एक टेबल स्पून के करीब डाला है मक्का का आटा। यहाँ पर मक्का का आटा अगर आप डालते हो, वैसे चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप डालते हो तो आपको फ्लेवर में चेंज नज़र आएगा। पालक के साथ ना मक्का का अपना एक अलग ही अंदाज़ है, तो अगर आप इसे डालोगे तो आपको फ्लेवर में चेंज नज़र आएगा, काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो जब मैंने मक्का का आटा डाल लिया उसके बाद भी मैंने इसे एक से डेढ़ मिनट अच्छे से भूना मसाले को। उसके बाद जो मैंने पालक का प्योरे बना के तैयार करके रखा था मिक्सी में, वो भी मैंने इसके साथ मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर आधा पालक हमने कटा हुआ यूज़ किया है और आधा पालक का हमने प्योरे यूज़ किया है। दोनों तरह के पालक अब हमने मिक्स कर दिए हैं और मसाले के साथ अच्छे से उन्हें मिला लेना है और फिर उसको एक से डेढ़ मिनट के लिए फिर से भुनना है। थोड़ा सा पानी मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। पानी ऐड करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके ढककर थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ दूँगी। तीन चार मिनट मैंने ढककर इसे अच्छे से पकने के लिए छोड़ दिया था। तो अभी आप देख सकते हो कि पालक इस तरीके से पक चुका है, हल्का हल्का घी भी इसने छोड़ दिया है साइड में कॉर्नर में। तो बाकी के सारे मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए थे, लेकिन हमने अभी इसमें नमक नहीं ऐड किया है। पालक में खुद में थोड़ा सा नमक होता है, तो नमक आप देखभाल कर ही ऐड करिएगा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून के करीब सॉल्ट ऐड कर दिया है, उसके साथ इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गरम मसाला। इसके बाद भी पालक को और थोड़ी देर भून लीजिए। पालक बिल्कुल भी कच्चा नहीं लगना चाहिए, मतलब कच्चापन तो उसमें आना ही नहीं चाहिए, अदरवाइज़ आपका जो लहसुनी पालक है वो टेस्टी नहीं बनेगा। जब आपको लगे कि आपका पालक अच्छे से पक गया है, उसका कच्चापन निकल गया है, लास्ट में हम ऐड करेंगे इसमें क्रीम। आप चाहें तो घर की निकली हुई मलाई भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर टू टेबल स्पून के करीब मैंने ऐड कर दिए और उसे अच्छे से मिक्स कर दिया है पालक के साथ।
लगभग मेरा लहसुनी पालक जो है बनकर तैयार है, लेकिन लास्ट में इसमें जो तड़का जाएगा वो इसको और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल बनाएगा। तो उस तड़के को बनाना ज़रूर अगर आप लहसुनी पालक बना रहे हो, क्योंकि आपको अगर अच्छा वाला टेस्ट चाहिए ना, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, वो तभी आएगा। बस थोड़ी देर और इसको मैं पका रही हूँ चलाते हुए। हाँ, पालक का एक अपना एक स्वाद होता है ना, तो वो निकलना ज़रूरी है, तो इसलिए अच्छे से पका लीजिए इसको। आप इसे सर्व कर सकते हो प्लेन रोटी के साथ, तंदूरी रोटी के साथ, नान के साथ। और आज मैं इसे खाने वाली हूँ तंदूरी रोटी के साथ। पता नहीं क्यों मन कर रहा है कि मैं इसके साथ तंदूरी रोटी खाऊं, तो मैंने तंदूरी रोटी जो है वो ऑर्डर कर दी है। मैंने खुद नहीं बनाई आज, मैंने ऑर्डर करी है। मैं खुद भी बना लेती हूँ, आप लोगों के साथ कई बार शेयर भी किया है, लेकिन आज मैंने फटाफट वाला काम किया है, आज मैंने ऑर्डर कर दिया है, तो वो ऑर्डर लेकर आता होगा। उसके बाद हम गरम गरम लहसुनी पालक के साथ खाएंगे तंदूरी रोटी, या फिर आप नान भी खा सकते हो, जो भी आपकी चॉइस हो। बहुत ही टेस्टी लगती है।
कढ़ाई को तो मैंने पीछे शिफ्ट कर दिया है और मैंने यहाँ पर रख दिया है तड़का पैन। तड़का पैन में मैंने डाला है सबसे पहले देसी घी। ये टू से थ्री टेबल स्पून के करीब होगा देसी घी। और इसमें सबसे पहले मैं डाल रही हूँ साबुत धनिया। हमें जो तड़का तैयार करना है वो कुछ इस तरीके का तैयार करना है जिसमें हल्का सा क्रंच हो, देखने में भी अच्छी लगे हमारी लहसुनी पालक और खाने में भी स्वादिष्ट हो। यहाँ पर मैंने दो से तीन खड़ी लाल मिर्च ले ली है और उन्हें भी इसी के साथ डाल दिया है। और लास्ट में मैंने यहाँ पे दस से बारह लहसुन की कलियाँ थी जिन्हें छोटा छोटा चॉप कर लिया था, वो भी देसी घी में डाल दिया है। अब अच्छे से भून लेना है। यहाँ पर हमें लहसुन को थोड़ा सा हल्का सा लाल रंग में टर्न आउट होने तक भूनना है। जब वो हल्का सा ब्राउन और लाल रंग में आ जाए, जलना नहीं चाहिए स्टिल, लेकिन कलर उसका हल्का चेंज हो जाना चाहिए। उसके बाद गैस को बंद कर देना है। और लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ सेसमे सीड या सफ़ेद तिल, आप जो भी बोलें, उसके साथ इसको मिक्स कर लेना है। और सबसे लास्ट में इसमें हल्का सा रंग देने के लिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च मिला दी है। और अब ये तड़का बनकर तैयार है। यहाँ पर हमारा लहसुनी पालक भी बनकर तैयार है। ये तड़का अब हम जल्दी से इसमें लगा देंगे।
Maybe I never knew what I really wanted, but looking back I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore.
Ooh, oh, it hurts to grow up, 'cause
गर्मा गर्म मेरी तंदूरी रोटी भी आ गई है और लहसुनी पालक भी बनकर तैयार हो गया है। खुशबू इतनी तेज आ रही है ना कि कशिश मुझसे तीन चार बार पूछ चुकी है कब खिलाओगी मम्मा। तो रोटियां आने का बस मैं इंतज़ार कर रही थी, रोटियां भी आ गई। तो फटाफट से सर्व करते हैं और खाते हैं। बहुत ही ज़्यादा खुशबू आ रही है।
nothing makes sense anymore.
आजकल इतनी तेज़ धूप निकलती है कि एक डेढ़ घंटे ही अगर आप कपड़े डालो तो तुरंत सूख जाते हैं। बाय the way lunch हो गया और लंच क्या क्या बना था बाय the way, लाजवाब, बहुत ही टेस्टी था लहसुनी पालक। और वो तंदूरी रोटियों के साथ तो मज़ा आ गया। मैं बनाती प्लेन रोटी उतना मज़ा नहीं आता जितना तंदूरी रोटियों के साथ आ रहा था। पता नहीं आज मन ही कराया कुछ। तो ये सारे कपड़े उतार लेती हूँ और पता है नए कपड़े वॉश, नए कपड़े नहीं मतलब कुछ गंदे कपड़े और वॉश करे हैं और उनको फिर इस जगह सुखा दूंगी तो वो भी सूख जाएंगे रात तक। आजकल धूप काफ़ी देर रहती है। आज थोड़ा लंच हम लोगों ने जल्दी कर लिया। कशिश को भूख लग रही थी, मैंने कहा चलो फिर कर लेते हैं। ब्रेकफास्ट किया नहीं था आज सुबह। अच्छी निकली है बेडशीट, इसमें से कलर वगैरह नहीं निकला है। प्रेस करके रख दूंगी इसको, फिर बिछा लूंगी आगे। और मुझे तो अच्छा लग रहा था, पहले मुझे लग रहा था कि ये थोड़ी सी रफ है, मतलब खुदरी खुदरी सी है, तो कहीं ऐसा ना हो नींद ना आए, लेकिन ऐसा कुछ फील नहीं हुआ।
Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense, no, nothing makes sense anymore.
Good evening दोस्तों, तो अभी शाम हो चुकी है, शाम के बज रहे हैं सेवन ओ क्लॉक और मैं सारे दुनिया के काम कर लेती हूँ, बस अपने कामों को टालती रहती हूँ। तो आज सोचा है कि आज अपना काम कर कर ही आऊँगी मैं। मेरे काम ऐसे है ना कि मैं उसे टालती चली जाती हूँ। अब जैसे मुझे इसमें सूट में फिटिंग करानी थी, तो अभी मैं जा रही हूँ बुटीक के पास। पता है आ, वो बुटीक वाली नहीं है जिनके पास मैंने अपना ससुराल जब जा रही थी शादी में अपना ब्लाउज़ सिलवाया था, विद इन टू डेज़ में उन्होंने सिल भी दिया था। तो मैं सोच रही हूँ, उनका काम मुझे पसंद आया एक्चुअली, तो सोच रही हूँ कि मैं उनके पास जाकर इसकी फ़िटिंग करा लेती हूँ। ये पर्पल कलर का सूट है जो मैंने आपको दिखाया था अपने हॉल वीडियो में। इसके नीचे स्कर्ट है, बहुत ही प्यारा सूट है ये। तो इसकी फ़िटिंग नहीं है मेरे, ये मेरे काफ़ी लंबा है ये सूट, तो इस सूट की फ़िटिंग कराने के लिए मैं सोच रही हूँ देकर आती हूँ।
आज मैं इसे खोल कर नहीं दिखाऊंगी, वरना क्या होगा ना, फिर मुझे फिर से तय करना पड़ेगा। कुछ इस टाइप का सूट है वैसे बाय the way, आपने देखा होगा, इसमें मैंने अपनी रील भी शेयर करी है इंस्टाग्राम पर, तो आप वहाँ पर जाकर इसका पूरा लुक देख सकते हो। थोड़ा लूज़ है मुझे और लंबा भी है। आ, मेरे इंस्टाग्राम का आईडी है indian mom studio, same मेरे चैनल का नाम, तो जाकर उसे चेक कर लीजिएगा अगर आपका मन कर रहा है इस सूट का पूरा लुक देखने का। तो वहाँ पर मैं अपनी रील्स वगैरह शेयर करती रहती हूँ आउटफिट्स की। इसके अलावा ये एक नई साड़ी मंगाई है मैंने, नहीं क्या मतलब काफ़ी टाइम हो गया इस साड़ी को भी मंगाए हुए, काफ़ी टाइम हो गया। बस इसका ना ब्लाउज बन पाया है ना इस पर फॉल लगी है। और पता है इसका कपड़ा ना बिल्कुल समर से रिलेटेड है, ऑर्गेन्जा सिल्क है, बहुत ही लाइट है ये, एकदम लाइट सा है ये, और वाइट है, उसमें रेड बॉर्डर है। तो मैं तो सोच रही हूँ उस पर आज फॉल लगने के लिए दे देती हूँ। वैसे इसके साथ ना ब्लाउज पीस भी है, तो हो सका मैं उनसे पूछूंगी कितना अच्छा निकल पा रहा है ब्लाउज इससे, अदरवाइज मैं ना कॉन्ट्रास्ट में बनवाऊंगी। आप लोग सजेस्ट करो कि मुझे कॉन्ट्रास्ट में बनवानी चाहिए या सेम इसी कलर का ब्लाउज है उस पर बॉर्डर ये वाला आ जाएगा, इसके साथ ही रनिंग में है, तो क्या ज़्यादा बेटर लगेगा। मतलब जैसे कि मैंने ये आपको मैं स्क्रीन में दिखाऊँ तो, तो अगर मैं रनिंग में बनवाती हूँ तो कुछ इस टाइप का ब्लाउज बनेगा, और अगर मैं ब्रोकेट में बनवाती हूँ तो फिर ये इस टाइप का जैसे बॉर्डर है ना, बिल्कुल सेम वैसा बनेगा। तो आप लोग सजेस्ट करिए मुझे कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे आपके सजेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और मुझे कहीं पहननी है ये साड़ी एक्चुअली, इतनी भी जल्दी नहीं है, अप्रैल में पहननी है मुझे ये साड़ी। तो अभी मैं सोच रही हूँ इसे तैयार करके रख लेती हूँ तो अच्छा हो जाएगा। अगर कोई चीज़ तैयार रहेगी तो फिर उसे आप पहन सकते हो। और इसके अलावा एक और जगह जा रही हूँ, जहाँ मैं जा रही हूँ अभी नहीं बता रही आपको, पहले वहाँ चली जाऊँ, वो शगुन मैं कर आऊँ, फिर आपको बताऊँगी। आप भी थोड़ा वेट करिए, आपको भी अच्छा लगेगा। तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा मैं कहाँ गई थी। तो आज फाइनली इस चीज़ का भी महूरत निकल आया, मैं चली गई थी आज जिम। पता है इतने दिन से सोच रही हूँ आज जाऊँ, कल जाऊँ, परसों जाऊँ, तरसों जाऊँ, ऐसा करते करते बहुत टाइम निकाल दिया मैंने। पता है जिम जाने के सोचने की शुरुआत से ही मैंने पता है कपड़े खरीद लिए, बोतल खरीद लाई। वो कहते नहीं है जब भी <laughs> जिम वगैरह ज्वाइन करना होता है इंसान खुद को कैसे प्रिपेयर करता है, कपड़े खरीद के लेके आएगा, बोतल लेके आएगा, शूज़ लेके आएगा, ये कहेगा अब तो चले ही जाऊंगी मैं, मतलब अब तो मतलब सोच ही लेना चाहिए क्योंकि मैंने ये सारी चीज़ें खरीद ली हैं। और नहीं खरीदते तो ये लगता है कि यार पहले जूते खरीद लूँ फिर जाऊँगी, या फिर पहले अपने लिए लेगिंग ले लेती हूँ जिम वाली तब जाऊंगी। तो ये रहता है ना दिमाग में, वो सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी कंप्लीट कर ली और अब बारी आ गई थी जिम जाने की।
तो मैं जहाँ पर मैंने ज्वाइन किया है वहाँ पर ना एरोबिक तो नहीं है, और मैंने तो बहुत टाइम एरोबिक किया है, आपको पता है। आ, मतलब अगर पिछला साल मैं छोड़ दूँ, भूल जाऊँ, जो कि हम सभी भूलना चाहते हैं पिछला साल अपनी लाइफ से, क्वारंटीन और ऑल those thing जो कि चला था सब कुछ, और उसकी वजह से जो सब लोग मतलब घर में बंद हो गए और एक्सरसाइज और रूटीन सब कुछ ब्रेक डाउन हो गया उस वजह से। तो वो एक साल को मैं अगर भूल जाऊँ तो मैंने बहुत टाइम एरोबिक किया हुआ है। तो मैं चाह रही थी कि मैं एरोबिक की क्लास ज्वाइन करूं, लेकिन जिनसे मैं कर रही थी एरोबिक क्लास वो फिलहाल के लिए हमारी वाली ब्रांच नहीं खोल रहे हैं, वो ऑनलाइन करा रहे हैं। ऑनलाइन में मेरा इतना इंटरेस्ट डेवलप हो नहीं पा रहा था। मैंने दो बार ज्वाइन करा इस बीच में, आ, मतलब मैंने एक बार अगस्त या सितंबर में ज्वाइन किया था और ऐसे ही मैंने एक बार और ज्वाइन किया था। हर बार फिफ्टीन डेज करके मैं रुक जाती थी, क्योंकि मैं पता नहीं खुद को इतना आ, मतलब इन्वॉल्व नहीं कर पा रही थी ऑनलाइन क्लास में। तो इस वजह से मेरे दो बार पैसे गए और मैं कर नहीं पाई। फिर मैंने सोचा अब मैं जब करूंगी, जब मैं क्लास ज्वाइन करूंगी तभी करूंगी। और वो लोग अभी ओपन कर नहीं रहे हैं वाली क्लास, वो बोल रही हैं या तो हम मई में करेंगे या जून में, तो अब उनका डिसाइड नहीं था। मैंने सोचा मैं तब तक ये ज्वाइन कर लेती हूँ इन the mean while. और यहाँ पर क्या है ना, जुम्बा होता है, यहाँ पर एरोबिक नहीं है, जुम्बा है, और प्लस आप जितनी भी मशीन है वो यूज़ कर सकते हो। तो आज जाके मैं पेमेंट कर आई, मैं थ्री थाउजेंड पर मंथ ले रहे हैं ये लोग, थोड़ा महंगा ले रहे हैं, क्योंकि जहाँ पर मैं एरोबिक कर रही थी वो सत्रह सौ रुपये में था मेरा, और ये मुझे थोड़ा महंगा पड़ रहा है। लेकिन ठीक है, जब तक वो एरोबिक क्लास ओपन नहीं कर रहे हैं तब तक मैं ये चला लेती हूँ, फिर वो ज्वाइन कर लूँगी, यही सोचा है मैंने अभी तक तो। और अगर पसंद आ जाता है यहाँ पर तो यहीं पर कंटिन्यू कर लूँगी। तो मैंने आज फाइनली इस चीज़ का मुहूर्त निकाल लिया, मैं जिम चली गई, पैसे दे आई, अब जिम जाना भी शुरू कर दूंगी ऐसा लग रहा है मुझे, क्योंकि इतना लंबा जो गैप हुआ है ना उससे मेरी बॉडी में भी बदलाव आया है कि मेरा भी है ना आलस करने का मन करने लगा है। जब तक मैं जाती थी मैं खुद को बहुत एनर्जेटिक और हेल्दी समझती थी, और जब से मैंने छोड़ा है तब से मैं लेजी होती जा रही हूँ। तो इसी वजह से मुझे ज्वाइन करना था, मेन रीज़न तो यही था। और अगर आप लोग प्लीज़ ये मत सब लिखना नीचे जाके कमेंट सेक्शन में कि आप अपने हस्बैंड को बोलो कि वो भी ज्वाइन करें, आपने तो ज्वाइन कर लिया, उनको ज्वाइन करवाओ, उनकी हेल्थ को देखो प्लीज़, उनकी टमी को देखो, ये देखो वो देखो। जिसको करना होता है वो खुद करेगा ज्वाइन, देखो उनका मन होगा वो खुद करेंगे ज्वाइन, मैं किसी को फोर्स नहीं करूँगी। अगर उन्हें करना है तो मैंने तो मैंने थोड़ी ना रोका हुआ है उन्हें हाथ पकड़ के, वो जाके जब चाहे ज्वाइन कर लें, अब उनकी इच्छा है वो कब ज्वाइन करना चाहते हैं। बाद में चली गई थी बुटीक अपना ब्लाउज सिलवाने के लिए, और ब्लाउज जब मैंने सिलने के लिए दिया तो पता है वो साड़ी मैंने खोल कर नहीं देखी थी, बस मुझे पता था इसके साथ ब्लाउज पीस है। और जैसे कि उसके ब्लाउज, जैसे कि उस साड़ी के साथ ब्लाउज दिखाया था मैंने आपको, व्हाइट कलर का दिख रहा था ना, बिल्कुल भी वैसा नहीं है, पूरा रेड कलर का ब्लाउज निकला उसके साथ। जब मैंने उनको फॉल लगाने के लिए दिया ना तो उन्होंने बोला ये ब्लाउज पीस इसके साथ है रेड कलर का। तो मैंने कहा फिर मुझे क्या खरीदने की ज़रूरत है, जब रेड कलर का ब्लाउज पीस है ही तो आप इसी को बना दो। तो मैं आज जाकर उसका डिज़ाइन भी दे आई हूँ, बहुत प्यारा सा ब्लाउज बनवाने वाली हूँ, जब बनकर आ जाएगा तब आपको दिखाऊंगी, कभी पहनूंगी ना किसी ओकेजन पे तब आपको दिखाऊंगी अच्छे से।
तो वो भी मेरा आज वो वाला काम भी हो गया। और गाउन की जो लेंथ थी वो बहुत लंबी थी, पर्पल वाले गाउन की, तो उसमें उन्होंने बोला कि पूरा मतलब उन्हें काम काफ़ी सारा करना पड़ेगा, तो उसमें उन्हें टाइम लग जाएगा। तो फाइनली मैंने ये दोनों काम कर लिए, जिस काम के लिए मैं घर से निकली थी वो काम मेरे हो गए, इस बात की मुझे खुशी है। और आप लोग बताना कि आप लोग कैसे हो और कैसी चल रही हैं आपकी होली की तैयारियां। होली की तैयारियां में क्या क्या कर रहे हो आप लोग, मुझे सब कुछ बताना कमेंट सेक्शन में। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आप मेरा डेली वीडियो देखते हो और आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है, हेल्पफुल लगता है, या फिर या फिर मज़ा आता है देखने में, तो यार किस बात की देरी है, जाकर जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो। और हमारी फैमिली को इतने से इतना तो आपने बना ही दिया है, इतना भी बना दो यार। आप ही सबके प्यार की वजह से ये indian mom studio की फैमिली इतनी बड़ी होने वाली है, तो उसको थोड़ा और बड़ा कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए यही था आज का व्लॉग, और आज की जो रेसिपी थी ना उसे ज़रूर ट्राई करना, फैमिली को खिलाना, और कैसी लगी मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। मिलती हूँ एक अच्छे से प्यारे से व्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye bye and lots of love, love you guys.